हेलो बच्चों, आज की क्लास में मैं आप लोगों को क्लास एट्थ की मैथ्स की जो ये आपके पास NCERT की बुक है ना, इसका जो चैप्टर नंबर फाइव है स्क्वायर्स एंड स्क्वायर रूट, उसमें आज मैं आपको एक्सरसाइज 5.1 के आगे का कंसेप्ट समझाने वाली हूँ। लास्ट क्लास में हमने एक्सरसाइज 5.1 तक कंप्लीट कर लिया, जिसमें हमने सारे ट्राई दिस के क्वेश्चंस किए और एक्सरसाइज की है, ठीक है, और कंसेप्ट समझा है। चलिए आज जानते हैं finding the square of a number. किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालना हो तो कैसे निकालना है। वैसे तो आप लोग सोच रहे होंगे स्क्वायर निकालना तो बहुत आसान तरीका है, अगर मैं कहूँ ट्वेल्व का स्क्वायर बताऊँ तो आप ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व करके बता दोगे मल्टीप्लाई करके, लेकिन नहीं, यहाँ पर आपको स्क्वायर इस तरीके से नहीं निकालना है। एक तरीका है, वही तरीका आपको फॉलो करना है। और वो तरीका है क्या, देखो जैसे आपके पास यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है, find the square of following number without actual multiplication. लिख के दिया है कि आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है, बट फिर भी इसका स्क्वायर बताना है। अब वो कैसे बताना है, जैसे यहाँ थर्टी नाइन है तो एग्जाम्पल से ही समझ लेते हैं यहाँ पर। तो फर्स्ट पार्ट में आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, थर्टी नाइन है आपके पास, आपको इसका स्क्वायर बताना है। तो आप कैसे बताओगे थर्टी नाइन का स्क्वायर, मल्टीप्लाई तो करना नहीं है। इसको दो पार्ट में स्प्लिट कर लो तो उसको लिख दो थर्टी प्लस नाइन का होल स्क्वायर, ठीक है। अब कुछ आइडेंटिटीज़ आपने पढ़ी होंगी, उन आइडेंटिटीज़ को आप यूज़ कर सकते हो। जैसे आपने एक पढ़ी है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, वो होता है मेरे पास ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का टू ए बी, है ना। यहाँ देखा जाए तो ए की वैल्यू थर्टी है और बी की वैल्यू कितनी है, नाइन है। बस ये आइडेंटिटी लगा दो तो थर्टी का स्क्वायर प्लस में नाइन का स्क्वायर प्लस में टू ए बी, ठीक है। तो थ्री थ्री जा नाइन, तो ये नाइन हंड्रेड हो गया, नाइन नाइन जा एटी वन हो गया, और इन तीनों को यहाँ मल्टीप्लाई कर लो तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्सटी हो जाएगा यहाँ पर। सिक्सटी को नाइन से करोगे तो कितना आएगा, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो फाइव फोर्टी आ गया। अब आप इन तीनों को प्लस कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा वन फाइव टू वन। तो देखो मैंने ऐसे thirty nine into thirty nine करके मल्टीप्लाई नहीं किया, क्योंकि क्वेश्चन में बोला था आपको ऐसे नहीं करना है, है ना। तो हमने यहाँ पर आइडेंटिटी लगा के सॉल्व कर दिया। एक और पार्ट इसका दे रखा है आपको फोर्टी टू, अगर हम उसको देखें तो फोर्टी टू का स्क्वायर कैसे निकालेंगे अब हम यहाँ पर, उसको हम लिख सकते हैं फोर्टी प्लस टू का होल स्क्वायर। आइडेंटिटी सेम यही वाली यूज़ कर देते हैं। यहाँ पर देखें तो ए की वैल्यू फोर्टी है, बी की वैल्यू टू है आपके पास, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास फोर्टी का स्क्वायर प्लस टू का square plus two, forty into में टू हो गया, तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड प्लस यहाँ आ जाएगा फोर, टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन और ज़ीरो ऐसी है। बस इन सबको आप क्या करो, यहाँ पर प्लस कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा वन सेवन सिक्स फोर।
क्लियर हुआ? तो आप किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालना हो तो आपको इस आइडेंटिटी से आप निकाल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट जानते हैं। कह रहे Pythagorean triplet, ये क्या होता है? नया कंसेप्ट है आप लोगों के लिए, ध्यान से समझना Pythagorean triplet क्या होता है। देखो ट्रिपलेट का मतलब होता है तीन जने, तो इस Pythagorean triplet में ना तीन मेंबर होते हैं। जैसे हमारी फैमिली में मेंबर होते हैं ना, ऐसे इस Pythagorean triplet में भी मेंबर्स होते हैं। तो इसमें तीन मेंबर होते हैं। तो ये तो आपको एक एग्जाम्पल से समझा रखा है, हम यहाँ पर जो एग्जाम्पल है उससे समझेंगे। सबसे पहली बात ये बता दूं कि वो तीन मेंबर कैसे निकालते हैं। तो जो टू एम है वो एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन, ये तीन मेंबर होते हैं जो Pythagorean triplet बनाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे क्या है ये, कैसे बनेगी Pythagorean triplet. बिल्कुल सही, दो एग्जाम्पल दे रखे हैं, उन एग्जाम्पल से हम ये Pythagorean triplet को अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ आपसे क्या कह रहे हैं, write a Pythagorean triplet whose smallest member is eight. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि इस Pythagorean triplet में तीन मेंबर होते हैं, है ना। उसमें से इस क्वेश्चन में मुझे एक सबसे छोटे वाला मेंबर दे रखा है, एट है। तो वो तीन मेंबर इस फॉर्म में ही तो होते हैं, टू एम हो गया, एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन हो गया। इसमें से एक मुझे एट दे रखा है, अभी मुझे नहीं पता इन तीनों में से एट है कौन सा, ठीक है। बाकी के दो मेंबर्स मुझको फाइंड करने हैं, कैसे फाइंड करेंगे वो यहाँ देखो, एग्जाम्पल अच्छे से समझ लेना क्योंकि फिर इस एक्सरसाइज भी इसी पे ही बेस्ड है आपके पास। तो एग्जाम्पल नंबर टू है हमारे पास। सबसे पहली बात, जो जनरल फॉर्म होती है Pythagorean triplet की वो क्या होती है? तो general form of Pythagorean triplet वो होती है मेरे पास, एक होता है टू एम, एक होता है एम स्क्वायर माइनस वन और एक होता है एम स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। अब जो आपको एट दे रखा है इन तीनों में से किसी के भी इक्वल रख के देख लो। मान लो मैंने यहाँ एम स्क्वायर माइनस वन के इक्वल रख दिया, मैंने माना वो छोटा मेंबर ये वाला है, ठीक है। तो m square is equals to eight plus one, तो वो हो जाएगा नाइन, एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से थ्री आ जाएगी। बाकी ये दोनों से अब एम की वैल्यू पुट करके दो मेंबर्स निकाल सकती हूँ मैं, है ना। तो टू एम है तो टू इंटू थ्री करोगे तो सिक्स आ जाएगा, और एम स्क्वायर प्लस वन है तो थ्री का स्क्वायर प्लस वन करोगे तो कितना टेन आ जाएगा। अब आप ध्यान से देखो, आपको बोला था कि एट सबसे छोटा मेंबर है, पर आपके पास तो उससे भी एक छोटा मेंबर निकल गया है सिक्स, तो इसका मतलब m square minus one is equal to eight नहीं है।
नहीं है ना? तो अब दूसरा के ट्राई करो, ये केस वन था जो कि सही नहीं है हमारा। अब केस टू ट्राई करते हैं यहाँ पर। अब एट क्या करती हूँ मैं, टू एम के बराबर लेके देखती हूँ, ठीक है। तो यहाँ से एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट अपॉन टू, तो फोर आ जाएगी। अब इनमें पुट करो, m square minus one, four का square minus one, sixteen minus one fifteen हो गया। M square plus one, four का स्क्वायर प्लस वन, तो सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन हो गया। तो तीन मेंबर कौन कौन से हो गए, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला। तो सबसे छोटा तो एट ही है, क्वेश्चन में भी सबसे छोटा एट ही दे रखा था, इसका मतलब ये वाला केस आपका सही है, है ना। तो बस लिख दो the triplet are, the triplet is eight, fifteen and seventeen, ठीक है। इसमें पता चल गया कि ये ट्रिपलेट क्यों नहीं बना, क्योंकि इसमें एट मेरा छोटा मेंबर नहीं रहा, उससे छोटा एक और मेंबर निकल गया। पर क्वेश्चन में मुझे बोला गया कि ये सबसे छोटा मेंबर है, तो इसका मतलब ये इसकी वैल्यू नहीं हो सकती है, या तो इसकी होगी या इसकी होगी। फिर मैंने इसमें ट्राई करके देख ली, आप चाहो तो पहले इसमें देख लेना, ठीक है। मैंने इसमें ट्राई करके देखी तो इसमें एट मेरा सबसे छोटा मेंबर निकल गया, बाकी दो उससे बड़े ही निकले हैं, तो सीधा सीधा मैंने यही वाला केस ले लिया। क्लियर हो गया एग्जाम्पल। अभी एक और एग्जाम्पल है इस पे बेस्ड, वो देखो। Find a Pythagorean triplet in which one member is twelve. फिर से वही ट्रिपलेट ही बनानी है, लेकिन इसमें एक मेंबर ट्वेल्व दे रखा है। ऐसा नहीं बोला ये छोटा मेंबर है या बड़ा मेंबर है, तो अब इससे छोटी भी वैल्यू आ सकती है और इससे बड़ी भी वैल्यू आ सकती है, है ना। तो पहले तो यहाँ पर लिखेंगे एग्जाम्पल थ्री है ये आपके पास। तो जनरल फॉर्म क्या होती है, general form of Pythagorean triplet वो होगी two m, m square minus one और एम स्क्वायर प्लस वन। अब एक मेंबर ट्वेल्व दे रखा है, मुझे नहीं पता ये है, ये है या ये है, किसी भी एक के इक्वल मैंने यहाँ रख के देख लिया। तो m square is equals to में थर्टीन आ गया, ये माइनस वन उधर जाके प्लस का हो गया, पर थर्टीन तो किसी का भी स्क्वायर नहीं होता, तो ये एम पे से तो स्क्वायर हट ही नहीं पाएगा। मुझे तो एम की वैल्यू चाहिए ना, तभी तो इन दो में पुट करके बाकी दो मेंबर निकाल पाऊंगी। अब यहाँ से एम तो निकल नहीं रहा, तो बस यहाँ लिख देंगे value of m will not be integer, तो इसका मतलब ट्वेल्व जो है वो ये नहीं है। अब टू एम की जगह रख के देखो, ठीक है, तो अब मैंने टू एम की जगह ट्वेल्व रखा तो एम कितना आ जाएगा, ट्वेल्व अपॉन में टू, कट किया सिक्स आ रहा है। आप चाहो तो इसकी जगह भी रख के देख सकते हो, पर इसमें भी फिर आपके आंसर नहीं निकलेगा, इंटीजर नहीं आएगा, किसी का भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा वो। ठीक है, ज़्यादातर केसेस में टू एम के बराबर ही होता है। एम आ गया, अब एम स्क्वायर माइनस वन तो सिक्स का स्क्वायर माइनस वन, तो थर्टी सिक्स माइनस वन एक हो जाएगा thirty five. M square plus one तो सिक्स का स्क्वायर प्लस वन तो थर्टी सिक्स प्लस वन एक हो जाएगा थर्टी सेवन। बन गए, एक मेंबर ट्वेल्व दे रखा था, दो आपने निकाल लिए, तो रिक्वायर्ड ट्रिपलेट आपके पास आ गया यहाँ पर, वो आपके पास आ गया। एक तो ट्वेल्व गिवन था, थर्टी फाइव और थर्टी सेवन आपने निकाल लिया। क्लियर हुआ? तो ये था एग्जाम्पल थ्री। तो आज की क्लास में हमने तीनों एग्जाम्पल्स कर लिए, खत्म हो गए एग्जाम्पल्स। अब फाइव पॉइंट टू शुरू है, ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कराने वाली हूँ। छोटी सी एक्सरसाइज है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, नेक्स्ट क्लास में करेंगे इसको। इन तीन एग्जाम्पल में कोई भी दिक्कत हो ना तो पूछ लेना कमेंट करके, क्योंकि एक्सरसाइज इन्हीं तीनों एग्जाम्पल पे ही बेस्ड है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा। Thank you, have a nice day.